नमस्कार साथियों, मेरे YouTube चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, सभी सरकारी कर्मचारियों के लिए एक गुड न्यूज़ है। डेढ़ साल से रुके हुए महंगाई भत्ते का शासनादेश जारी कर दिया गया है। बढ़े हुए महंगाई भत्ते का भुगतान अगस्त माह के वेतन के साथ सितंबर माह में देने का आदेश जारी कर दिया गया है। साथियों, शासनादेश को देखने से पहले, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आप चाहते हैं इस तरह की informative video आपको एक प्लेटफार्म पर मिले तो उसके लिए मैंने informative video व्हाट्सएप ग्रुप और informative वीडियो टेलीग्राम ग्रुप बनाए हुए हैं। आप चाहें तो मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। ग्रुप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिस पे क्लिक करके आप मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। तो चलिए देखते हैं किस तरह का आदेश जारी हुआ है। इसके प्रेषक हैं एस राधा चौहान, अपर मुख्य सचिव उत्तर प्रदेश शासन, और ये आदेश भेजा गया समस्त विभागाध्यक्ष एवं प्रमुख कार्यालय अध्यक्ष उत्तर प्रदेश, वित्त अधिकारी, कुल सचिव समस्त राज्य विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश, शिक्षा निदेशक उच्च शिक्षा, शिक्षा निदेशक, निदेशक प्राविधिक शिक्षा उत्तर प्रदेश कानपुर, निदेशक स्थानीय निकाय उत्तर प्रदेश, समस्त अध्यक्ष जिला पंचायतें उत्तर प्रदेश, निदेशक पंचायती राज विभाग उत्तर प्रदेश लखनऊ। राज्य कर्मचारियों, सहायता प्राप्त शिक्षक, शिक्षण और प्राविधिक शिक्षण संस्थानों एवं शहरी स्थानीय निकायों के नियमित एवं पूर्वकालिक कर्मचारियों, कार्य प्रभारित कर्मचारियों तथा यूजीसी वेतनमानों में कार्यरत पदधारकों को महंगाई भत्ते का दिनांक 1 जुलाई 2021 से बढ़ी हुई दर पर भुगतान। महोदय, कृपया वित्त वेतन आयोग अनुभाग एक के कार्यालय संख्या दी गई है, दिनांक 24 अप्रैल 2020 का संदर्भ ग्रहण करने का कष्ट करें, जिसके द्वारा कोविड 19 के संकट की स्थिति में भारत सरकार के निर्णय के आधार पर राज्य सरकार के कर्मचारियों, पेंशनरों एवं पारिवारिक पेंशनरों को दिनांक 1 जनवरी 2020, 1 जुलाई 2020 और 1 जनवरी 2021 से देय महंगाई भत्ता और महंगाई राहत की अतिरिक्त किस्तों का भुगतान फ्रीज करने का निर्णय लिया गया था। भारत सरकार ने कार्यालय ज्ञापन दिनांक 20 जुलाई 2021 द्वारा महंगाई भत्ते की विद्यमान दर 17% से बढ़ाकर 28% कर दी है तथा इसका भुगतान माह जुलाई 2021 से किए जाने का किए जाने का निर्णय लिया है। दिनांक 1 जनवरी 2020 से दिनांक 30 जून 2021 तक महंगाई भत्ते की दर को 17% बनाए रखने का निर्णय लिया गया है। अर्थात इसका सीधा सा मतलब है पीछे का जो एरियर है वो आपको नहीं मिलेगा।
नंबर दो, उपरोक्त के संदर्भ में मुझे यह कहने का निर्देश हुआ कि भारत सरकार के कार्यालय ज्ञापन दिनांक 20 जुलाई 2021 के क्रम में राज्यपाल महोदय ने प्रदेश के समस्त पूर्णकालिक नियमित राज्य कर्मचारियों, सहायता प्राप्त शिक्षण और प्राविधिक शिक्षण संस्थानों तथा शहरी स्थानीय निकायों के नियमित एवं पूर्णकालिक कर्मचारियों, कार्य प्रभारित कर्मचारियों तथा यूजीसी वेतनमानों में कार्यरत पदधारकों को निम्न शर्तों के अनुसार बढ़ी दर से महंगाई भत्ते के भुगतान करने की स्वीकृति प्रदान की गई है। नंबर एक, दिनांक 1 जुलाई 2021 से महंगाई भत्ता मूल वेतन के 17 प्रतिशत की विद्यमान दर से बढ़ाकर मूल वेतन के 28 प्रतिशत की दर से देय होगा। दिनांक 1 जनवरी 2020 से दिनांक 30 जून 2021 तक की अवधि में महंगाई भत्ते की दर मूल वेतन का 17 प्रतिशत ही रहेगी। नंबर दो, महंगाई भत्ते की बढ़ी हुई धनराशि का भुगतान दिनांक 1 अगस्त 2021 माह अगस्त 2021 का भुगतान माह सितंबर 2021 से देय से नगद किया जाएगा। संशोधित दर पर महंगाई भत्ते की दिनांक 1 जुलाई 2021 से 31 जुलाई 2021 तक देय अवशेष धनराशि अधिकारी या कर्मचारी के भविष्य निधि खाते में जमा की जाएगी और इसे दिनांक 31 जुलाई 2022 के पूर्व भविष्य निधि खाते से नहीं निकाला जा सकेगा। राष्ट्रीय पेंशन योजना एनपीएस से आच्छादित कर्मचारियों अधिकारियों को देय महंगाई भत्ते की भुगतान 1 जुलाई 2021 से 31 जुलाई 2021 तक की अवशेष की राशि के 10 प्रतिशत के बराबर राशि कर्मचारियों के टीयर वन पेंशन खाते में जमा की जाएगी तथा राज्य सरकार या नियोक्ता द्वारा उक्त अवशेष धनराशि के 14 प्रतिशत के बराबर अंशदान टीयर वन पेंशन खाते में जमा किया जाएगा। उक्त अवशेष की शेष 90 परसेंट राशि संबंधित अधिकारी कर्मचारी को नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट एनएससी के रूप में दी जाएगी। नंबर तीन, जिन अधिकारियों कर्मचारियों की सेवाएं उक्तानुसार निर्णय लिए जाने की तिथि से पूर्व समाप्त हो गई हैं अथवा जो अधिकारी कर्मचारी अधिवर्षता की आयु प्राप्त कर दिनांक 31 जुलाई 2021 को सेवानिवृत्त हुए हैं अथवा छह माह के अंदर सेवानिवृत्त होने वाले हैं, उनको देय महंगाई भत्ते की संपूर्ण राशि का भुगतान नगद किया जाएगा। इस शासनादेश द्वारा स्वीकृत महंगाई भत्ते के संबंध में शासनादेश संख्या दिनांक 23 नवंबर 1918 के प्रस्तर 5 और शासनादेश संख्या दी गई 18 अप्रैल के उल्लिखित प्रावधान यथावत लागू होंगे। ये आदेश दिया है एस राधा चौहान अपर मुख्य सचिव ने। अब देखते हैं इसमें किस तरह का आदेश आया है। देखिए, उत्तर प्रदेश शासन ने क्या आदेश जारी किया है। दिनांक 24 अगस्त 2021 कार्यालय ज्ञाप राज्य सरकार के सिविल पारिवारिक पेंशनर आदि को महंगाई राहत की स्वीकृति। ये महंगाई राहत के लिए राज्य सरकार के पेंशनरों, पारिवारिक पेंशनरों को महंगाई राहत के संबंध में निर्गत शासनादेश संख्या दिनांक 23 अक्टूबर 2019 द्वारा दिनांक 1 जुलाई 2021 से महंगाई राहत की दर 12 प्रतिशत से बढ़ाकर 17 प्रतिशत की गई है। अधोहस्ताक्षरित को यह कहने का निर्देश हुआ है कि उत्तर प्रदेश वेतन समिति 2000 सोलह की संस्तुति के अधीन निर्गत शासनादेश के प्रावधान के अनुसार संशोधित या स्वीकृत पेंशन, पारिवारिक पेंशन पर श्री राज्यपाल द्वारा दिनांक 1 जुलाई 2021 से महंगाई राहत विद्यमान 17 प्रतिशत से बढ़ाकर 28 प्रतिशत किए जाने की सहर्ष स्वीकृति प्रदान की गई है। दिनांक 1 जनवरी 2020 से दिनांक 30 जून 2021 तक की अवधि में महंगाई राहत की दर मूल पेंशन या मूल पारिवारिक पेंशन की 17 प्रतिशत ही रहेगी। महंगाई राहत की ऐसी धनराशि जो एक रुपये के आधे से कम आगणित होगी उसे नज़रअंदाज कर दिया जाएगा, जबकि आधे से अधिक को पूर्ण रुपए के रूप में मान लिया जाएगा। यह आदेश उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों, स्थानीय निकायों तथा सार्वजनिक उपक्रम आदि के सेवकों पर लागू नहीं होंगे। उनके संबंध में संबंधित विभागों द्वारा अलग से आदेश निर्गत किया जाना अपेक्षित होगा। अखिल भारतीय सेवाओं के पेंशनर, पारिवारिक पेंशनरों के संबंध में आदेश प्रत्यक्ष निर्गत किए जा चुके हैं। यह आदेश शिक्षा, प्राविधिक शिक्षा विभाग के अंतर्गत राज्य सरकार से सहायता प्राप्त शिक्षण संस्थानों के ऐसे पेंशनरों जिन्हें शासकीय पेंशनरों के समान पेंशन या पारिवारिक पेंशन अनुमन्य है, उन पर भी लागू होंगे। तो ये आदेश जो दिए गए हैं ये महंगाई राहत के दिए गए हैं और उससे पहला जो आदेश था वो महंगाई भत्ते का था। यानी महंगाई भत्ते से हमारा मतलब है ये उनको मिलेगा जो राज्य सरकार की सेवा में है और महंगाई राहत उनको मिलती है जो पेंशन ले रहे हैं। तो ये आदेश जारी हो गया, काफ़ी अच्छा आदेश है। तो साथियों, आज की वीडियो में इतना ही। आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और वीडियो पे कमेंट्स करें। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को प्रेस कर दें, जिससे कि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद।